अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Asif Brain। और आज हम डिस्कस करेंगे चैप्टर नंबर 5, 1429 कोड, 5405 कोड का चैप्टर नंबर 5 और उसकी एग्जांपल नंबर 6। इसमें स्टेटमेंट थोड़ी सी बड़ी दी हुई थी तो उसको मैंने अपने वे से यहाँ पे लिख लिया है, ठीक है। तो परेशान नहीं होना, ये इसको मैंने स्टेटमेंट को इस तरीके से लिखा है, ठीक है। तो देखिए इसमें कहता क्या है कि अली जो ना वो कुकीज़ के डिफरेंट ब्रांड बाई करता है, ठीक है। कुकीज़ से मुराद बिस्किट वगैरह। तो अली जो ना वो बिस्किट ख़रीदता है, एस एस बिस्किट है एक, वो उस 10 पैकेट बाई करता है। और टी भी एक बिस्किट का एक ब्रांड है, वो 7 पैकेट बाई करता है। और यू भी एक बिस्किट का ब्रांड है, वो 3 पैकेट बाई करता है। तो ये पैकेट्स को शो कर रहे हैं, 10 पैकेट्स, 7 पैकेट्स और 3 पैकेट्स। एस एक ब्रांड है, टी भी एक ब्रांड है, यू भी एक ब्रांड है। ये अलग बिस्किट है, ये अलग है और ये अलग है कुकीज़, ठीक है। उसके बाद आफ्ताब, आफ्ताब भी वो बाई करता है। आफ्ताब जो ना वो एस बिस्किट जो ना वो उसके 4 यूनिट बाई करता है, टी बिस्किट के 8 और यू बिस्किट के 10, कुकीज़ के 10 यूनिट्स जो ना 10 पैकेट्स जो ना वो बाई करता है। दानिश भी एस कुकीज़ के 4 यूनिट 4 पैकेट्स बाई करता है, टी के 7 पैकेट्स और यू के 8 पैकेट्स बाई करता है। आप स्टेटमेंट में पढ़ेंगे तो आपको ये इजीली समझ आ गई, आ जाएगी, ठीक है। उसके बाद जब वो दानिश जो ना वो एस पैकेट बाई करता है एक, तो उसकी कीमत जो ना वो चार डॉलर है। इन तीनों में से कोई भी बाई करता है तो एस बिस्किट जो ना वो जब बाई करेंगे तो एक बिस्किट की जो प्राइस है वो चार डॉलर है। और टी बिस्किट है, टी बिस्किट की जो प्राइस है एक की वो पाँच डॉलर है। यू बिस्किट है, यू बिस्किट की एक बिस्किट की जो आ, हमारे पास प्राइस है वो सिक्स डॉलर है, ठीक है। अब वो ये कहता है कि जितने भी ये बिस्किट ख़रीदे गए हैं, बाई किए गए हैं, इन सब की टोटल अमाउंट आपने फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, लेट सपोज लेट ये जो है इतना पोर्शन पैकेट्स का, बिस्किट के पैकेट्स का, कुकीज़ के पैकेट्स का, इसको मैं एक क्यू matrix का नाम दे देता हूँ, ठीक है, क्यू matrix का नाम देता हूँ। और ये क्या है, 10 7 and 3, 4 8 and 10, 4 7 and 8, ठीक है। अब उसके बाद ये तो ये तो होगा पैकेट्स। ये जो प्राइस है ना, इसको मैं नाम दे देता हूँ, लेट्स सपोज सी है, सी का नाम दे देता हूँ 4 5 एंड 6, 4 5 एंड 6। अब हमने क्या फाइंड आउट करनी है, टोटल अमाउंट फाइंड आउट करनी है ना। तो टोटल अमाउंट फाइंड आउट करने के लिए आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है, Q multiply C for total amount. तो यहाँ पे लिखेंगे टोटल अमाउंट। कैसे फाइंड आउट करेंगे? Q मल्टीप्लाई C से। तो Q के Q matrix हमारे पास गिवन है 10 7 एंड 3, 4 8 एंड 10, 4 7 8। लें जी, ये हमारे पास Q आ गया, मल्टीप्लाई C हमारे पास है 4 5 6। अब इनको हमने मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? फर्स्ट रो ये कॉलम पहला नंबर पहले के साथ दस ज़रब चार चालीस प्लस दूसरा नंबर दूसरे के साथ सात ज़रब पाँच पैंतीस प्लस तीन ज़रब छः अट्ठारह। अब ये दूसरी रो लेंगे, चार ज़रब चार सोलह, आठ ज़रब पाँच चालीस, दस ज़रब छः साठ। अब ये तीसरी रो लेंगे, चार ज़रब चार सोलह, सात ज़रब पाँच पैंतीस, ठीक है, और आठ ज़रब छः अड़तालीस। ओके, अब इनको ऐड करें, चालीस और तीस सत्तर, सत्तर और दस अस्सी, अस्सी और आठ ये एटी एट, एटी एट और फाइव नाइन्टी थ्री, तो ये हमारे पास आएगा 93, ठीक है। इन तीनों को ऐड करें तो हमारे पास क्या आ गया 93, और इन तीनों को ऐड करें 60 प्लस 40 100 और प्लस 16 116। इन तीनों को ऐड करें तो 48 प्लस 35 प्लस, अ, 16, तो 8 5 13, 13 और 6 19, 4 3 7, 7 और 1 8 और 1 9। इस तरीके से आपने इनको ऐड कर लेना है, ठीक है। अब ये हमारे पास प्राइस आ गया टोटल। ये प्राइस किसको शो करती है? ये एस, एस पैकेट है ना, एस ब्रांड है, उसकी प्राइस को शो करती है। Price of S packets which is equal to 93 dollar, ठीक है। प्राइस ऑफ आगे दिया हुआ टी पैकेट, टी पैकेट्स, इसको यूनिट भी कह सकते हैं, टी यूनिट्स, वो हमारे पास कितनी है 116 डॉलर। और इसी तरीके से हमारे पास यू पैकेट्स हैं, तो यू पैकेट्स की जो हमारे पास प्राइस बनेगी वो कितनी आएगी 99 डॉलर, ठीक है। आई होप कि आप लोगों को समझ आ गई होगी। इसी तरीके से आप बाकी क्वेश्चंस एग्जांपल्स जो है ना वो कर सकते हैं, ठीक है।
एग्जाम्पल नंबर 6 के अलावा बाकी क्वेश्चंस भी आपको इंशाल्लाह मिलेंगे। Sel-fassessment questions भी सॉल्व शुदा हैं, आप हल शुदा हैं, आपको कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जस्ट डिस्क्रिप्शन में जाएं, आपको वहाँ पे, अ, क्वेश्चंस चैप्टर नंबर 5 के मिल जाएंगे, बाकी जो हल शुदा हैं और जिन पे वीडियोज़ जो ना वो अपलोड हो चुकी हैं तो आपको वहाँ पे इजीली, अ, मिल जाएंगे और आप उनको वॉच कर सकते हैं। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।